नमस्कार दोस्तों दोस्तों चेहरे से जाईयों को दूर कैसे किया जाता है? Pigmentation आजकल एक ऐसी समस्या है जिससे कई महिलाएं और पुरुष परिशान रहते हैं जाईयों से स्किन पर गहरे भूरे या काले रंग के निशान हो जाते हैं जाईयों के होने के कई कारण हो सकते हैं जैसे कि बढ़ती उम्र की वज़ा से हार्मोन्स के असंतूलन की वज़ा से दूप में जादा रहने से पेट खराब होना जादा टेंशन या तनाब लेने से आदी आज की इस वीडियो में हम आपको चहरे पर होने वाली जाईयों से चुटकारा पाने के लिए बहुत असरदार नुस्खे बताएंगे तो चलिए अब जानते हैं जाईयों को दूर करने के सफल उपाए उपाए नमबर एक एक चमच मलाई में चार बदाम पीस कर मिला लीजिए और फिर उसको अपने चहरे पर लगाईए आप इस पेस्ट को उस जगा जादा लगाईए जहां पिग्मेंटेशन है फिर हलके हलके हातों से मसाज कीजिए और कुछ देर तक इसको ऐसे ही लगा रहने दीजिए अगर आप इसको रात को लगा कर सो जाते हैं तो और भी बहतर है सुबा उठकर आप अपने चहरे को धोलीजिए और इसके लिए आप बेसंग का प्रयोग कीजिए अगर आप इस उपाई को रोज करते हैं तो दो-तिन हफ्तों में ही आपकी जहाईयां कम होने लगेंगी साथ ही आपके चहरे पर एक ग्लो भी आएगा बदाम में विटामिन E, विटामिन B6, मेगनेशियम, फास्पूरस, आयरन, कैल्शियम, पोटेशियम और जिंक आदी पाए जाते हैं जब आप बदाम को क्रीम के साथ मिलाते हैं तो एक बहुती इफेक्टिव पेस्ट बनता है, जो जहाईयों को दूर करने में बहुती कारगर है उपाय नमबर दो एक चमच मुलतानी मिट्टी, एक चमच हल्दी, और एक चमच बेसन लीजिये और इनको साथ में मिला लीजिये फिर इनमें थोड़ा सा पानी डाल कर एक पेस्ट बना लीजिये इस पेस्ट को पिग्मेंटेशन वाली स्किन पर लगाईए और लगबग 30 मिनट के लिए ऐसे ही लगा रहने दीजिये फिर ठंडे पानी से अपने चहरे को दो दीजिये आप इस पेस्ट को अपने पूरे चहरे पर भी लगा सकते है इससे जाईयां भी दूर होंगी और चहरे पर निखार आएगा और साथी स्किन टाइट होगी उपाय नमबर 3 नीमबू एक कुदरती ब्लीच है इसके इस्तिमाल से जाईयों से शुटकारा पाया जा सकता है इसके लिए आप एक नीमबू काटें और फिर आदे नीमबू पर एक चुटकी नमक और आदा चुटकी हल्दी डालें और फिर इससे जाईयों पर हलके हलके मसाज कीजिए ऐसा आप 2 मिनिट तक कीजिए इससे जादा देर तक या जादा जोर से स्किन पर मत रगड़िए फिर अपने चेरे को अच्छी तरह से धू दीजिए ऐसा अगर आप नियमित रूप से करते हैं तो आपके चेरे से जाईयां दूर हो जाएंगी आपको कुछ और बातों का भी खयाल रखना है जो इस तरह से है दिन में कम से कम 8-10 गिलास पानी जरूर पीना है दूप में ज़्यादा देर तक ना रहें और बाहर जाते वक्त संस्क्रीम का इस्तिमाल करें कम से कम 8 गंटे की नीन ले, तला भुना, जादा खटा, तेज मिर्च मसाले वाला, देर से पचने वाला खाना छोड़ दे इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिष्टदारों के साथ शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकी निया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंसके, धन्यवाद दोस्तों